हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर आपके अपने यूट्यूब चैनल KDS पर आपका आप सभी का स्वागत है। पिछले वीडियो में हम लोग क्लास एट के मेंसुरेशन चैप्टर का इंट्रोडक्शन क्लास किए थे थर्टीन पॉइंट वन का। आज हम लोग क्लास एट का ही एनसीईआरटी बुक का क्लास एट चैप्टर थर्टीन का मेंसुरेशन यानी कि क्षेत्रमिति थर्टीन पॉइंट वन का क्वेश्चन करेंगे, जिसमें आपका पहला क्वेश्चन है। देखा जाए, बगल की आकृतियों में एक आयताकार और एक वर्गाकार खेल के मैदान के माप दिए हुए हैं। यदि इनके परिमाप समान है, क्या है परिमाप, क्या इनके समान है, तो किस मैदान का क्षेत्रफल अधिक होगा? यानी हम लोग से क्या पूछा है कि किसका क्षेत्रफल क्या होगा, अधिक होगा। एक क्या है आपका ए, ए आपका है वर्ग, दूसरा क्या है बी, यानी कि ये आपका क्या है आयत है। तो चलिए इस क्वेश्चन को हम लोग करते हैं। क्या है क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक, देखिए एक दिया है आपका वर्ग, अस्सी मीटर है इसका लंबाई, ठीक है, और एक फिगर दी हुई है आयत, A B C D, A B C और क्या है आपका डी है। तो इसकी लंबाई कितनी दी हुई है, छः हंड्रेड मीटर, ठीक है ना, और चौड़ाई कितनी दी हुई है, सिक्सटी मीटर। अब पूछा है हमसे कि दोनों के क्षेत्रफल में कौन सबसे ज़्यादा है, यानी कि दोनों के क्षेत्रफल को हम लोग को कंपेयर करना है। क्या करना है, कंपेयर करना है। तो हम लोग क्या करेंगे, दोनों का क्षेत्रफल निकालेंगे। इधर वर्ग है, वर्ग का क्षेत्रफल, तो पिछले क्लास में आप लोग को बताए थे कि वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, तो भुजा स्क्वायर, ठीक है। तो भुजा कितना दिए हुए, अस्सी मीटर, अस्सी, और अस्सी का स्क्वायर कितना हुआ, एट एट जा सिक्सटी फोर, और एक जीरो का जब स्क्वायर करते हैं तो कितना मिलता है, दो जीरो, यानी कि अस्सी, और सब किस में था, मीटर में था। एरिया का भी क्या में होता है, स्क्वायर में, तो मीटर स्क्वायर। तो हमारा वर्ग का क्षेत्रफल कितना मिल गया, चौंसठ सौ मीटर स्क्वायर, यानी छः हज़ार चार सौ मीटर स्क्वायर मिल गया। अब हम लोग इधर क्या निकालेंगे, आयत है, तो आयत का क्षेत्रफल निकालेंगे। आयत का क्षेत्रफल, आयत का क्षेत्रफल क्या हम लोग पढ़े हैं, लंबाई गुने चौड़ाई, यानी कि लेंथ इंटू ब्रेथ। लेंथ देख लेते हैं, लेंथ कितना दिया है, लेंथ आपका सौ है, ब्रेथ कितना है साठ है। दोनों को गुना करेंगे तो छः हज़ार मीटर स्क्वायर मिलेगा। अब कंपेयर कर लेते हैं दोनों के, चौंसठ सौ की इधर छः हज़ार। अब दोनों में देख लीजिए कौन बड़ा है, तो चौंसठ सौ बड़ा है, तो इधर में चौंसठ सौ कर दिया। अब देखिए दोनों में चौंसठ सौ बड़ा है तो चौंसठ सौ किसका क्षेत्रफल था, तो बोलेगा कि वर्ग का। किसका था, वर्ग का। तो लिख दीजिएगा अंत में, अतः वर्ग का क्षेत्रफल अधिक है। पूछा है कितना अधिक है, तो कितना अधिक के लिए क्या करेंगे, बड़ा वाला में से छोटा वाला को घटा देंगे, तो कितना आ गया चार सौ metre square. It is the answer. कोई दिक्कत? फिर से एक बार क्वेश्चन को आपको समझा दे रहे हैं। दो आकृति दी हुई थी, एक वर्ग का और एक आयत का, ठीक है। वर्ग के भुजा कितना दिया हुआ है आपका अस्सी मीटर, ठीक है ना, और आयत का कितना दिया हुआ है बाबू सौ और साठ मीटर। दोनों के क्षेत्रफल में से पूछा है कि किसका क्षेत्रफल अधिक है, तो हम लोग वर्ग का क्षेत्रफल एक तरफ निकालिए, एक तरफ आयत का क्षेत्रफल निकालिए, दोनों में कंपेयर कर लिए कि कौन बड़ा है, तो चौंसठ सौ एक का एक का छः हज़ार, यानी कि चौंसठ सौ बड़ा है, और चौंसठ सौ किसका क्षेत्रफल था, वर्ग का था, अर्थात कह सकते हैं कि वर्ग का क्षेत्रफल जो है कि अधिक है, तो कितना अधिक है भाई, तो चौंसठ सौ माइनस छः सौ बराबर चार सौ। It is the answer. चलिए शायद आप लोग समझ रहे होंगे। हम लोग चलते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। सेकंड क्वेश्चन, बिमला के पास एक आयताकार प्लॉट है, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। आपको दिख ही रहा होगा, यहाँ पे चित्र दिया हुआ है, येलो कलर से एक बीच में पार्ट है और बाहर में एक है। वह प्लॉट के बीच में एक वर्गाकार घर बनाना चाहती है, ठीक। घर के चारों ओर फुलवारी लगवानी है। क्या लगवानी है, फुलवारी। उसे फुलवारी लगाने में चालीस रुपये प्रति वर्ग मीटर की दर से, प्रति वर्ग मीटर की दर से कितने रुपए खर्च करने होंगे। क्या है बिम-, बिमला के पास में, बिमला के पास एक आयताकार प्लॉट है जो कि आयत यहाँ दिया हुआ है। आयत की लंबाई कितनी है, अस्सी मीटर है, ठीक है। चौड़ाई कितनी है, साठ मीटर है। ओके, नेक्स्ट, वह प्लॉट के बीच में घर बनाना चाहती है। ये प्लॉट देख रहे हैं, तो प्लॉट की लंबाई कितनी दी हुई है, चालीस, यानी चौड़ाई भी कितनी है, चालीस, यानी कि वर्गाकार है, वर्गाकार घर है, यानी कि सबका लंबाई चौड़ाई सेम ही होगा। तो ये चालीस तो ये भी कितना है, चालीस है।
ये सभी भुजा बराबर होते हैं। उसे फुलवारी लगाने में चालीस रुपये प्रति वर्ग मीटर की दर से कितने रुपए खर्च, यानी घर के चारों ओर, ये आपका घर है ना, ये आपका घर है, घर के चारों ओर क्या लगाना चाहती है, फुलवारी लगवानी चाहती है। तो उससे फुलवारी लगाने में चालीस रुपये प्रति वर्ग मीटर की दर से कितने रुपए खर्च करेंगे, यानी उसके एक वर्ग मीटर की दर से फुलवारी लगाती है तो उसे कितने रुपए खर्च करना है, ये आपको टोटल बताना है। प्रति वर्ग मीटर की दर से कितने रुपए खर्च करना होगा घर के चारों ओर यदि उसको फुलवारी लगाना पड़े तो। चलिए हम लोग क्वेश्चन को करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड हम लोग करते हैं। देखिए आपका लंबाई कितना आयताकार भाग का दिया हुआ है अस्सी मीटर और चौड़ाई कितना है साठ मीटर, और इसके अंदर यानी कि बीच में एक वर्गाकार घर बनाया है, ठीक है। ये आपका प्लॉट था, आयताकार प्लॉट दिख रहा है, नाम दे दीजिए ए बी सी डी। और इस आयताकार प्लॉट में इसको क्या किया है कि बीच में इस घर बना दिया है, नाम दीजिए इसको पी क्यू आर एस, ठीक है। लेकिन ए जो है आपका वर्ग है, और जो बाहर में बना हुआ आपका जो आयताकार है, ये वर्गाकार है, ठीक है। आपसे बोला है कि इसके घर के, ये जो घर है ना, घर के चारों तरफ जो एरिया बचा हुआ है, इस एरिया में इसको क्या करना है, तो फुलवारी लगाएगा, यानी कि फूल वगैरह लगाएंगे। तो बताइए, और एक बात और बोला है कि यदि एक मीटर स्क्वायर का खर्च इसको चालीस रुपये पड़ता है, कितना पड़ता है, चालीस रुपये। इस एरिया में यदि एक मीटर स्क्वायर यदि फूल लगाता है तो इसको कितना रुपये खर्च पड़ता है, चालीस रुपये। तो पूछ रहा है आपसे कि इस पूरे एरिया में यदि वो फूल लगाए तो आपको कितना खर्च पड़ेगा, यानी उसको कितना खर्च पड़ेगा, ये आपको बताना है, ठीक है। चलिए तो हम लोग क्वेश्चन को बढ़ते हैं। तो पहले हम लोग क्या करेंगे, देखिए हम लोग को इस एरिया को निकालना है, जो दिख रहा है ना आपको कलर जो किए part black colour, black pen से, उस एरिया का हम लोग को क्षेत्रफल चाहिए, ठीक है। तो उसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले ये बाहर वाला आयताकार जो प्लॉट है उसका क्षेत्रफल निकालेंगे, फिर वर्ग के क्षेत्रफल को निकालेंगे, और आयत के क्षेत्रफल में वर्ग के क्षेत्रफल को क्या कर देंगे, घटा देंगे। जब बड़ा वाला में से जब छोटा वाला को हाइड करेंगे या निकाल लेंगे तो बचेगा जो पार्ट क्या कहलाएगा मेरा, वही जो प्लॉट का क्षेत्रफल पूछ रहा है हमारा, ठीक है। तो घर के, सॉरी, घर के चारों ओर का क्षेत्रफल, तो अभी हम क्या बताएं आपको कि आयताकार, आयताकार प्लॉट का क्षेत्रफल माइनस वर्गाकार घर का क्षेत्रफल। तो आयताकार प्लॉट का क्षेत्रफल था आयताकार, इसलिए लंबाई गुने चौड़ाई, ठीक है। वर्गाकार घर का क्षेत्रफल निकालना होगा तो भुजा स्क्वायर, ठीक है, लंबाई गुने चौड़ाई, लंबाई कितना है इसका दिया हुआ जी अस्सी, चौड़ाई कितनी दी हुई है साठ, माइनस भुजा कितनी दी हुई है इसकी चालीस। चलिए eight into six, eight six जा फोर्टी एट, एक जीरो एक जीरो, कितना जीरो हो जाएगा यहाँ पे दो जीरो, चार का स्क्वायर सोलह होता है, एक जीरो का स्क्वायर डबल जीरो हो जाएगा, घटा देंगे अड़तालीस में सोलह तो कितना हो जाएगा बत्तीस, यानी कि बत्तीस सौ मीटर स्क्वायर। सॉरी बाबू, थोड़ा सा आपको पेज को ऊपर करते हैं, यानी आपका घर के चारों ओर का क्षेत्रफल कितना मिल गया आपको बत्तीस सौ मीटर स्क्वायर हो गया, ठीक है। अब आपको एरिया नहीं पूछा है, आपसे बोला है कि इसमें हमको लगाना क्या है, इस एरिया में चारों तरफ में क्या लगाना है, फूल लगाना है। तो फूल लगाना कितना एरिया है, बत्तीस सौ मीटर स्क्वायर एरिया में लगाना है। तो बोला कि फूल लगाने का आपको खर्च बताइए ना कि टोटल में कितना है। यदि आपका, चूँकि दिया है क्वेश्चन में आपका कि एक मीटर स्क्वायर एरिया में यदि वो फूल लगाता है तो उसको चालीस रुपये खर्च होते हैं। कितने रुपये होते हैं बाबू, चालीस रुपये। तो इसलिए हमको बत्तीस सौ मीटर स्क्वायर में फुलवारी लगाने का क्या निकालेंगे, खर्च, ठीक है बाबू। तो बत्तीस सौ दस के दस इंटू मीटर स्क्वायर, एक मीटर स्क्वायर का वैल्यू कितना है, आपको समझने में दिक्कत होगा तो इस तरह से लिख लीजिएगा, बत्तीस सौ इंटू एक मीटर स्क्वायर, बत्तीस में यदि एक से गुना करेंगे तो बत्तीस सौ मीटर स्क्वायर का मीटर स्क्वायर, बत्तीस सौ ऊपर पेज लेते हैं, बत्तीस सौ इंटू एक मीटर, एक मीटर का वैल्यू कितना दिया है रुपीज में, चालीस रुपये। दोनों को मल्टी कीजिए, बत्तीस तो फोर टू जा एट और फोर थ्री जा ट्वेल्व, दो जीरो यहाँ एक जीरो यहाँ है, यहाँ पे कितना जीरो हो जाएगा तीन जीरो, एक किस में आएगा रुपया में। यानी कि इस प्लॉट के चारों ओर, इस प्लॉट के चारों ओर, इस प्लॉट के चारों ओर का फुलवारी लगाने का खर्च हमको कितना रुपये पड़ गया, एक लाख अट्ठाईस हज़ार रुपये का। कितना पड़ गया, एक लाख अट्ठाईस हज़ार का। इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। चलिए बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर तीन।
क्वेश्चन नंबर तीन आप लोग का है, देखिए। अमरेश अपने घर के आंगन में ईंट बिछवाना चाहता है। यदि आंगन की लंबाई 20 मीटर और चौड़ाई 15 मीटर हो तथा एक ईंट की लंबाई 25 सेंटीमीटर हो और 80 सेंटीमीटर हो तो उस आंगन में कितनी ईंटें लगेंगी? ठीक है, तो आपसे क्या पूछा है जरा फिर समझिएगा। एक आंगन है, आंगन में उसको बीट बिछा, ईंट बिछाना है चारों ओर, ठीक है, और प्रत्येक ईंट की लंबाई चौड़ाई दी हुई है और आंगन का भी लंबाई चौड़ाई दिया हुआ है। तो आपसे पूछा कि उस आंगन में ईंट कितने ईंटों की संख्या है, कितना ईंटा बिछाना पड़ेगा, कितना ईंट बिछाने पड़ेंगे, ये आपसे पूछा है। चलिए क्वेश्चन को करते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन नंबर तीन पे आपका। क्वेश्चन नंबर तीन जरा समझिए फिगर, ये आपका आंगन हो गया, समझिएगा आयताकार, क्योंकि लंबाई और चौड़ाई दी हुई है। ए बी सी डी, इसमें आपको छोटा छोटा ईंट लगाना है इस तरह से, ठीक है। अब ईंट की संख्या पता नहीं है, और एक है आपका ईंट जो उसमें लगा हुआ है, ये भी आयताकार है, इसका मान लेते हैं पी क्यू आर एस दिया हुआ, ठीक है ना। तो ईंट का जो आंगन का लंबाई दी है, सॉरी आंगन की जो लंबाई दी हुई है कितनी मीटर है, बीस मीटर है, ठीक है बाबू। और इसकी चौड़ाई कितनी दी थी, पंद्रह मीटर, कितनी दी हुई है, पंद्रह मीटर। और जो ईंट है, ईंट की लंबाई कितनी दी हुई है, पच्चीस सेंटीमीटर, और चौड़ाई कितनी दी हुई है इसकी, अस्सी सेंटीमीटर। तो हमको ईंट की संख्या बताना है, यानी कि इसमें इस तरह के ईंट, इसमें कितना कितना ईंट लगा हो, कितने ईंट लगे होंगे, ये आपको बताना है। देखिए आप इसका जितना क्षेत्रफल होगा उतना क्षेत्रफल तो ईंट का भी होना चाहिए, तो उतना ही चाहिए क्षेत्रफल, ताकि दोनों को क्या हो सके, हो सके ये ईंट, ईंटों की संख्या इसको क्या कर दे, पूरा पूरा फिल कर दे, तभी पूरा ईंट, ईंट फिल कर पाएगा इसको। जितना इसका क्षेत्रफल है उतना क्षेत्रफल इस ईंट का भी होना चाहिए। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, पहले इसका क्षेत्रफल निकालेंगे, फिर इसके क्षेत्रफल निकालेंगे, और इसके क्षेत्रफल में इसके क्षेत्रफल से क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। जो हमको प्राप्त होगा वही मेरा क्या होगा, ईंटों की संख्या हो गया। चलिए हम क्वेश्चन को आगे और बढ़ाते हैं। देखेंगे, पहले लिखेंगे आंगन का, आंगन था ना, हाँ आंगन, आंगन का क्षेत्रफल। आयताकार है तो लंबाई इंटू चौड़ाई हो जाएगा, ठीक है। इसकी लंबाई कितनी हुई है, 20 मीटर, 20 मीटर। चौड़ाई कितनी है, 15 मीटर, दोनों गुना करेंगे 300 मीटर स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। फिर नीचे लिखेंगे आपका क्या है, ईंट, एक ईंट की, एक ईंट की क्या क्षेत्रफल, एक ईंट की क्षेत्रफल वही होगा फॉर्मूला बाबू, क्योंकि आयताकार है, लंबाई इंटू चौड़ाई, लेकिन यहाँ पे क्या है 25 सेंटीमीटर, ठीक है। ये कितना है 80 सेंटीमीटर। देखो बाबू यहाँ क्या कीजिएगा आप लोग कि सेंटीमीटर को मीटर में बदल दीजिएगा, बाई क्या कर दीजिएगा 100, तो आपका मीटर में हो जाएगा, क्योंकि आपका देखिए इसका जो लेंथ दिया क्या में है, मीटर में है, तो हमको भी सेकेंड ईंट की भी जो क्षेत्रफल लानी पड़ेगी इसमें लानी पड़ेगी, मीटर स्क्वायर में ही लाना पड़ेगा। अब 25 बाई कितना हो जाएगा, ये 100 हो जाएगा, ठीक है। 20 से कितने बार में, 4 बार में, बीस से कितने बार में हो जाएगा आपका, फाइव टाइम में, चार से कितने बार में, चार चार खत्म, यानी कितना आएगा one by five metre square. कितना आ गया आपका, one by five metre square आ गया, ठीक है ना। अब हमको क्या निकालना है बाबू, तो लिखेंगे ईट, इसलिए ईंटों की संख्या बराबर ईंटों की संख्या बराबर लिखेंगे आँगन का कुल क्षेत्रफल, आँगन का कुल क्षेत्रफल बाई एक ईंट का, एक ईंट का क्षेत्रफल, ठीक है छोटू। आगे बढ़िए, आँगन का कुल क्षेत्रफल, आँगन का कुल क्षेत्रफल कितना आया था आपका, 300 मीटर स्क्वायर, ठीक है। और एक ईंट का कितना आया था, one by five metre square, metre square से मीटर स्क्वायर कैंसिल, तीन सौ, वन बाई फाइव है ना, तो ये जब डिवाइड से मल्टी करेगा तो फाइव बाई क्या हो जाएगा, वन, तो वन का कोई मतलब नहीं, फाइव, फाइव से थर्टी में थ्री हंड्रेड में गुना करेंगे तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन, यानी कितना हो जाएगा पंद्रह सौ ईंटें। It is the answer. एक बार और समझ लीजिएगा क्वेश्चन को बाबू लोग। देखिए आपका एक आयताकार आँगन दिया हुआ था, इस आँगन में हमको ईंट बिछाना है और ईंट कितना ईंट लगेगा इस आँगन में, पूरे आँगन को कवर करने में, उसका आपका संख्या बताना है, यानी ईंटों की संख्या बताना था। तो जितना आँगन का क्षेत्रफल होगा उतना क्षेत्रफल तो हमको ईंट का ईंट, ईंट, ईंट के रूप में भी चाहिए, है ना। और लेकिन ईंट का तो साइज छोटा छोटा है, यानी हमको सभी ईंट को एक साथ जोड़ना पड़ेगा। तो हमको एक ईंट का पता चल गया कि क्षेत्रफल कितना है और कुल क्षेत्रफल किसका पता था, आयतन, आयत का, किसका, आँगन का। तो आँगन के क्षेत्रफल जितना होगा उसमें एक ईंट से क्षेत्रफल उसे भाग कर देंगे, जो प्राप्त हुआ वही मेरा क्या है, ईंटों की संख्या है। क्या है आपका, ईंटों की संख्या है। चलिए अभी हम क्वेश्चन नंबर करेंगे फोर, शायद आप लोग को समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर चार पे बढ़ते हैं।
एक त्रिभुजाकार खेत का क्षेत्रफल कितना दिया हुआ है? 600 वर्ग मीटर स्क्वायर है तथा ऊंचाई कितनी है? 60 मीटर है। तो उस खेत का क्या निकालना है? आधार निकालना है। फिर से बता दे रहे हैं आप लोगों को क्वेश्चन को कि एक आपका त्रिभुजाकार खेत है, कैसा है? त्रिभुजाकार खेत है। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए जरा, त्रिभुजाकार क्षेत्र खेत है ए बी सी, इसका क्षेत्रफल कितना दी हुई है? 600 मीटर स्क्वायर, राइट। हाँ, और इसकी ऊंचाई भी दी हुई है, ऊंचाई मान लीजिए इधर ऊंचाई हम लिख दे रहे हैं, कितना दिया हुआ है? 60 मीटर, ठीक है। तो आपसे आधार की लंबाई पूछ रही है, आधार नहीं दी हुई है तो आधार की लंबाई पूछ रही है आपसे, ठीक है। तो आपको पता है कि जो त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है, त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है बाबू? वन बाई टू इंटू आधार गुने ऊंचाई, ठीक है, इतना आपको पता है। चलिए, और जो त्रिभुज का क्षेत्रफल दिया हुआ है हमारे क्वेश्चन में कितना दी हुई है? 600 मीटर स्क्वायर, तो यहाँ पे पुट कर देंगे 600 metre square, one by two into आधार, आधार तो मेरा पता नहीं है तो जस के तस छोड़ देंगे। ऊंचाई, ऊंचाई कितना दी हुई है? 60 मीटर, तो यहाँ क्या पुट करेंगे? 60 मीटर। दो से 60 कितना टाइम में जाएगा? तीस मीटर, तीस बार में, तीस गुना करा, इधर आएगा तो क्या करेगा? 600 से भाग करेगा, तो मेरा आधार कितना हो जाएगा? 600 बटा में तीस, ऊपर मीटर स्क्वायर नीचे क्या होगा? मीटर, मीटर से एक मीटर क्या होगा? कैंसिल। तीस से साठ के बार में जाएगा आपका दो बार में एक जीरो, आधार की बीस मीटर हो जाएगा। आधार आपका कितना हो जाएगा? बीस metre. It is the answer. समझे क्वेश्चन को? पहले से आपका त्रिभुज का क्षेत्रफल दिया हुआ था और ऊंचाई दी हुई थी, आपसे क्या पूछ रहा था? आधार। तो आपको यहाँ से दो से साठ को तीस टाइम में हम डिवाइड कर दिए और तीस इधर मल्टी करा था आधार से, लेफ्ट से इसको राइट से इधर लेफ्ट लेके गए तो क्या हो गया? डिवाइड किया किस कितने से? सिक्स हंड्रेड से। तो सिक्स हंड्रेड को थर्टी कितने टाइम में कर दिया? ट्वेंटी टाइम में। इसे आधार का लंबाई, आधार का कितना हो गया? बीस मीटर। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच की ओर बढ़ते हैं। देखिए, एक धावक को कम से कम दूरी तय करने के लिए निम्न में से किस आकृति पर चक्कर लगाना चाहिए? आप जानते हैं कि संपूर्ण वृत्त की परिधि का सूत्र कितना होता है? टू पाई आर, जहां आर क्या है? वृत्त की त्रिज्या है। देखिए यहाँ पर आपको तीन फिगर दिए हुए हैं सर, देखिएगा सर आप लोग तीन फिगर दिया हुआ है, ध्यान से। क्वेश्चन नंबर हम लोग पाँच करेंगे अभी, क्वेश्चन नंबर पाँच, ठीक है, दिख ही रहा है यहाँ पे आपका।
ठीक है ना, ये है आपका, ठीक है। कितना मीटर दिया है, बयालीस मीटर दिया हुआ है व्यास। तो आपका डायमीटर कितना दिया है सर, बयालीस मीटर, यानी इसको हम व्यास कहते हैं। क्या कहते हैं, व्यास। देखिए इंट्रोडक्शन क्लास में आप लोगों को खाली इंग्लिश बता दिए थे, डायमीटर का ध्यान दीजिएगा, ये व्यास कहलाता है, ठीक है, हिंदी में। तो हम लोग को क्या बोला कि एक धावक को दौड़ना है तो कम से कम दूरी तय करने के लिए उनमें से किस आकृति पर चक्कर लगाना चाहिए, यानी उसको कितने कम से कम दूरी चक्कर काटना है तो कौन से थी लेंथ पे चलेगा तो उसको कम दूरी लगेगा। तो पहला फिगर ए दिया है, फिर बी दिया है, बी क्या दिया है जरा गौर कीजिए यहाँ पे इस तरह से, ठीक है। फिर आपका सी दी हुई है, इसकी रेडियस दी हुई है चौदह मीटर। तो सबका हम लोग परिधि निकाल लेते हैं, क्योंकि परिधि का तो फॉर्मूला हम लोग को पता है क्या होता है, टू पाई आर होता है। देखिए अब देखिए पूरा का पूरा फिगर जो ए बी सी है, तो पहले ए फिगर का बात करते हैं हम लोग। ये पूरा सर्कल है या आधा, तो देखने से ही लग रहा है कि मेरा सर्कल कितना है, आधा है। तो हम लोग निकालेंगे भी क्षेत्र अथी परिधि निकालेंगे भी तो कितना का निकालेंगे, आधा का निकालेंगे, यानी कि अर्धवृत्त का। तो लिखेंगे अर्धवृत्त की परिधि, ठीक है। और यहाँ पे डी दिया हुआ है तो डी बराबर हमारा होता है टू are, to are का मान कितना है, बयालीस है। तो यहाँ से हम लोग आर निकालेंगे, बयालीस बटा कितना, टू, यानी कितना सेंटीमीटर आ जाएगा, इक्कीस मीटर आ जाएगा, इक्कीस मीटर आ गया, रेडियस मेरा पता चल गया। अब अर्धवृत्त की परिधि निकालना है, तो परिधि का फॉर्मूला होता है टू पाई आर, अर्धवृत्त बोला है इसलिए क्या कर देंगे वन बाई टू, ठीक है, प्लस देखिए अर्धवृत्त केवल यहाँ से यहाँ हुआ, यहाँ से इस जगह पे का, इसको अर्धवृत्त आप बोल सकते हैं, ठीक है सर। लेकिन आपका ए भी लेंथ तो यहाँ दिख रहा है ना, पूरा जो गोल घूमने के लिए इसको इस पथ को तो चलना पड़ेगा। तो ए होता था आर, ए भी होता था आर, तो कितना आर हो गया, तो बोलेंगे टू are, तो प्लस क्या कर दीजिएगा टू are. ध्यान दीजिएगा, ध्यान देने वाली बात है कि आप यहाँ से यहाँ तक आए हैं, उसके बदले आप क्या यूज किए हैं, पाई आर बोल सकते हैं। क्योंकि देखिए टू से टू डिवाइड हो जाएगा तो क्या बचेगा आपका बताइए, पाई आर बचेगा। और टू are कहाँ से आया सर, तो बोलिएगा कि सर ये मेरा बीच का सेंटर है ओ, ठीक है, ओ से ए, आई क्या हो गया आपका बी, ठीक है। तो ओ से ए या ओ से बी, तो ओ से ए के लिए भी आर है, ओ से बी के लिए भी क्या है आर है, यानी कि टू are है। तो मेरा पाई आर प्लस क्या बन गया टू are. इस तरह से अर्धवृत्त की परिधि भी आपको पता हो गया, pi r plus two r होता है फार्मूला, सॉरी बाबू, pi r plus two r होता है फार्मूला, ठीक है। अब पाई का मान होता है ट्वेंटी टू बाई सेवन और रेडियस कितना है, तो रेडियस तो हम लोग निकालें कितना है, twenty one metre plus two R two into R. सात से इक्कीस के बार में तीन बार में बाईस तक कितना हो जाएगा बाबू, छियासठ, इक्कीस दूनी कितना हो जाएगा बयालीस, दोनों को क्या कर देंगे, जोड़ देंगे, चार छः दो आठ, छः चार दस, एक सौ आठ क्या मीटर हो गया। तो हम लोग इसका तो लंबाई निकाल लिए, ठीक है, अर्धवृत्त की परिधि पता चल गया। अब हम लोग को यहाँ देखिए, देखिए यहाँ फिगर में क्या क्या दिया हुआ है, ये देखिए चौदह मीटर ये है, ये भी फोर्टीन है, ये आपका जो पूरा का पूरा है ना दिया हुआ, ये भी कितना है, फोर्टीन मीटर है। तो पहले ऊपर एक क्या बना है, अर्धवृत्त बना है। देखिए अर्धवृत्त इस तरह से बना हुआ है, इधर से नहीं क्रॉस करता है, डॉट डॉट किया हुआ है केवल, ठीक है। ये आपका अर्धवृत्त है, फिर यहाँ से लड़का यहाँ आता है धावक, फिर यहाँ से यहाँ तक पहुँच जाता है, यानी हमको अर्धवृत्त यानी कि पाई आर चाहिए, ठीक है। फिर कितना चाहिए, फोर्टीन इधर से और फोर्टीन इधर से, ठीक है। तो धावक द्वारा, धावक द्वारा तय की गई कुल दूरी, ठीक है ना, कुल दूरी ध्यान दीजिएगा कितना है ऊपर पाई आर, ठीक है, पाई आर, ये कितना है आपका फोर्टीन मीटर, फिर यहाँ से यहाँ का लेंथ कितना है फोर्टीन मीटर, तो ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी टू बाई सेवन। देखिए आर आपको पता नहीं है, जो दिया हुआ आपका क्या है डायमीटर है, तो आपका डायमीटर यहाँ साइड से थोड़ा सा निकाल दिएगा रेडियस, डायमीटर आपका कितना है फोर्टीन मीटर, तो रेडियस कितना हो जाएगा आपका डी बाई टू, यानी फोर्टीन बाई कितना होगा बाबू टू, टू से फोर्टीन कितना टाइम है सात बार में, तो यहाँ कितना आ गया आपका सात हो जाएगा, प्लस फिर फोर्टीन, फिर फोर्टीन, सात से सात क्या करेंगे बाबू कैंसिल, बाईस प्लस फोर्टीन, फोर्टीन कितना हो जाता था ट्वेंटी एट, दोनों को ऐड कर दिए, आठ दो कितना दस, दो दो चार एक कितना पाँच, कितना हो गया पचास मीटर। कोई दिक्कत समझने में? चलिए लास्ट देखते हैं सी नंबर, ठीक है। सी क्या है, ये तो पूरा पूरा वृत्त बना दे रहा है, आपका क्या बन गया वृत्त बन गया। यहाँ रेडियस दिया हुआ पहले से बाबू कितना दिया हुआ है फोर्टीन मीटर है, ठीक है। तो धावक जो इसको गोल घूमेगा पूरा तो इसका क्या होगा परिधि ही होगा, तो हम लोग डायरेक्ट इसका क्या निकालेंगे परिधि निकालेंगे। क्या निकालेंगे परिधि। परिधि क्या होता है टू पाई आर होता है, ठीक है, टू पाई आर, टू जस के दस, पाई का मान कितना है twenty two by seven, radius कितना दिया था बाबू फोर्टीन, सेवन से सॉरी बाबू फोर्टीन थोड़ा हाइड हो गया, तो देखिए टू पाई का मान बाईस बटे सात, रेडियस कितना हो गया चौदह, सात से चौदह के बारे में हो जाएगा आपका टू टाइम में तीनों को गुना कीजिए, फाइव दो से बाईस में चौवालीस और चौवालीस दूनी कितना हो जाएगा, अट्ठासी मीटर। ठीक है, अब देख लीजिए कि धावक को किस पथ से जाएगा तो ज़्यादा दूरी तय करना पड़ेगा। क्वेश्चन यही ना था कि एक धावक को कम से सॉरी कम से कम दूरी पूछ रहा है आपका। देख लीजिए कि एक धावक को कम से कम दूरी तय करने के लिए निम्न से किस आकृति पर चक्कर लगाना चाहिए। तो कम से कम किस दूरी पे जा रहा है, इस पे अट्ठासी है, इस पे पचास है, इस पे एक सौ आठ है, तो सबसे कम दूरी कौन पे है, पचास मीटर, यानी किस पे जी, ऑप्शन नंबर बी आपका हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। यानी धावक को, अतः धावक को, धावक को आकृति बी वाले पर कम से कम, कम से कम दूरी लगेगा। चलिए इस तरह से आपका थर्टीन पॉइंट वन में, थर्टीन पॉइंट वन में आपका पाँच क्वेश्चन था, एक दो तीन चार पाँच, पाँचों आपका क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।